हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत आपके अपने डिव चनल एक्स्प्लेइन मी बैंकिंग में महीं आपका दोस संतोस दोस्तों जब भी हम अपने ATM कार्ड के पिन को भूल जाते हैं तो काफी ज्यादा परेसान हो जाते हैं क्योंकि जब तक हम उस ATM को या तो फोरगट नहीं कर सकते हैं और इस कंडिशन में हमें कई तरह की दिकतों का सामना करना पड़ सकता है दोस्तों अगर आपके साथ भी ऐसा है तो आज के इस वीडियो को देखते रहिए इस वीडियो में आपको दो आसान तरीके बताने जा रहा हूं जिसकी सहायता से आप अपने उस ATM कार्ड के प्रॉसेस में आपको अपने ब्रांच में जाना है वहाँ पे आपको new pin के लिए request form लेना है उसको फिलब करके अपने branch में जमा कर देना है इसके बाद वहाँ के employees उसमें action लेंगे और आपके उस ATM card के लिए new pin generate किया जाएगा उस new pin के generate होने के बाद आपके bank के headquarter से उस pin को आपके branch में भेज दिया जाता है और जब वह ATM pin आपके branch में आ जाएगा तो वहाँ से आप अपने ATM pin को receive कर सकते हैं और उसके बाद उस ATM pin की सायता से अपने ATM card को use करना start कर सकते हैं लेकिन यह process बहुत जादा लंबा भी है और इस process में पता नहीं कितने दिनों के बाद आपका ATM pin generate होके आपके branch में आएगा उसके बाद आप उसको receive करेंगे और तब जाके आप अपने ATM card को use करना start कर सकते हैं इन सभी problems का solution इसके दूसरे तरीके में हैं इस तरीके में आपको किसी भी चीज के लिए wait नहीं करना है तुरंत ही अपने ATM card के लिए new pin set कर सकते हैं तो बढ़ते हैं इसके दूसरे तरीके के और जानते हैं कि यह तरीका कौन सा है दोस्तो इस तरीके में आप अपने उस ATM card के लिए green pin OTP generate कर सकते हैं और उस green pin OTP का यूज करके अपने ATM card के लिए new pin तुरंत ही set कर सकते हैं दोस्तो अभी के समय में लगभग सभी बैंकों ने green pin generation के process को provide कर दिया है और इस process में आप कभी भी कहीं भी अपने किसी भी ATM card के लिए green pin generate कर सकते हैं और उस green pin का यूज करके अपने ATM card के लिए new pin कभी भी set कर सकते हैं और जैसे ही आप अपने ATM card के लिए new pin set कर लेंगे तो उस new pin की सहता से आप अपने ATM card का यूज करना start कर सकते हैं लेकिन दोस्तों यहां पर हर एक बैंक के green pin generate करने के और उसको validate करके new pin set करने के process अलग-अलग हैं लगभग सभी बैंकों के green pin generate करने के और उसके pin को reset करने के process हमारे इस channel और हमारे website www.explainmebanking.com में उपलब्द है जिनका link आपको इस video description और i button में मिल जाएगा या फिर बैंकों का process यहां पर नहीं मिल पा रहे हैं तो आप हमारे website या फिर हमारे channel में जाएं और वहां पर उन video को देखके आप तुरंथ ही अपने भूले हुए ATM pin के जगह पर उस ATM card के लिए new pin set कर सकते हैं और उस ATM card को तुरंथ ही use करना start कर सकते हैं तो दोस्तों मैंने आपको दोनों ही तरीके बता दी हैं जिससे कि आप अपने ATM card का पिन जब भूल जाते हैं तो उससे new pin set कर सकते हैं और उसका यूज करना start कर सकते हैं मुझे उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आए होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक भी कर दें और शेयर करना बिल्कूल भी न भूले क्योंकि इसी तरह साफ दूसरे जरुरत मन लोगों की मदद करेंगे और हमारे इस वीडियो के बारे में किसी भी सवाल हो तो हमारे कमेंट में मिलके हमें आपके कमेंट का इंतिजार रहेगा और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राब ने किया तो जल्दी सब्सक्राब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मिना भूले क्योंकि इसी तरह के इंट्रेस्टिंग वीडियो एंट्रे बिल्योग साथ